indian bikes driving 3D के अपडेट को चार दिन पूरे हो चुके हैं गाइस, लेकिन ये आरजीएस टूल के सीक्रेट चीट कोड और फीचर्स के बारे में अभी तक किसी को भी नहीं पता। तो आज की इस वीडियो के अंदर गाइस मैं आपको आरजीएस टूल के न्यू सीक्रेट फीचर और न्यू चीट कोड के बारे में बताने वाला हूं, जो कि न्यू अपडेट में आए हैं और कुछ सीक्रेट भी है जो कि किसी को नहीं पता। तो इस वीडियो को पूरी देखना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। ओके तो गाइस मैं आपको न्यू अपडेट के आरजीएस टूल का पहला फीचर दिखाने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले यहां पर आपको 5050 से वेलोसिरैप्टर को मंगाना है, ठीक है। ये वाला जो वेलोसिरैप्टर है ना गाइस, आप इसको ड्राइव कर सकते हो। ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूँ। अभी देखो, इसको आप ड्राइव करके कहीं भी लेके जा सकते हो जहां पे लेके जाना चाहते हो। ये बात तो सभी को पता है, हम इसको ड्राइव कर सकते हैं। लेकिन गाइज अभी आपको निकालना है मोबाइल और डायल करना है फाइव जीरो, ठीक है, ओनली फाइव जीरो। अभी आपके सामने दोबारा से वेलोसिरैप्टर आएगा, लेकिन ये वाला जो वेलोसिरैप्टर है गाइज ये डिफरेंट है। ये आपका पेट है, इस पर आप ड्राइव नहीं कर सकते, इसको चला नहीं सकते, ये बस आपके आगे पीछे घूमने वाला है। और इसका आरजीएस टूल का एक सीक्रेट फीचर है, वो मैं आपको बताता हूँ। आपको निकालना है मोबाइल, आरजीएस टूल में जाना है। अभी आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है क्या लिखना है, ठीक है। यहाँ पर लिखना है A double T A C K, मतलब कि अटैक लिखना है। यहाँ पर अटैक लिखोगे जैसी, यहाँ से ओके करो और साइड में गाइस यहाँ पर लिखकर आ जाएगा टारगेट मोड ऑन। अभी ये वाला जो टारगेट मोड ऑन हुआ है, इससे क्या होने वाला है गाइस मैं भी आपको बताता हूँ ये वाले फीचर कैसे काम करता है। अभी आपको निकालनी है अपनी ए कैम, ठीक है, गन स्विच करनी है, किसी भी एनपीसी पर आपको एक दो बुलेट फायर करनी है, बस एक या दो, ठीक है। और जैसी मैंने की साइड में देख सकते हो टारगेट लॉक्ड लिखकर आ चुका है। अब ये वाला जो वेलोसिरैप्टर है ना, उस वाले एनपीसी को जाकर मार देगा, किल कर देगा। ये देखो, ए इसने इसको मार दिया है यहाँ पर। तो ये वाला आरजीएस टूल का फीचर ऐसे काम करता है, ठीक है। और गाइस अगर आप चाहते हो ये वाले फीचर को बंद करना, तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, दोबारा से जाना है आरजीएस टूल के अंदर और वहां पर लिखना है आपको अटैक, मतलब कि दोबारा से अटैक लिखना है, उसके बाद में ऑफ लिख देना है। और जैसे गाइस यहाँ से टारगेट मोड ऑफ लिख के ओके करोगे तो देख सकते हो टारगेट मोड ऑफ लिख कर आ चुका है। अभी किसी भी एनपीसी पर आप बुलेट मारोगे ना, वो एनपीसी गाइस अब डायरेक्ट मर जाएगा, क्योंकि हमारे आरजीएस टूल का अटैक मोड वाला फीचर ऑफ हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा गाइस एक नया डायनासोर आया है जो कि है टीरेक्स, जो कि मतलब जुरासिक पार्क के अंदर घूमता था वो, उसका चीट कोड यहाँ पर है गाइस फाइव वन फाइव वन जैसी डायल करोगे, इसका भी यहाँ पर आरजीएस टूल का एक फीचर है, मतलब कि जो छोटा वाला वेलोसिरैप्टर था ना, वो जैसे कि मारता है दूसरों को, ये वाला डायनासोर भी मारता है गाइस। उसके लिए आपको क्या करना है, आरजीएस टूल के अंदर जाना है और दोबारा से वही लिखना है अटैक, ठीक है। अटैक लिखोगे, यहाँ से ओके करोगे। अभी आपको दोबारा से क्या करना है, वही काम करना है, एक एम निकालनी है और किसी भी, जैसे कि ये है वेलोसिरैप्टर है, ठीक है, ये भी डायनासोर है, बट ये वाला टीरेक्स उसको जाकर ना मार देगा। देखो टारगेट लॉक्ड हुआ और उसको जाकर मार दिया भाई इसने। इसके अलावा अगर आप एनपीसी वगैरह को भी मरवाना चाहते हो तो उस पर एक दो बुलेट मारनी है, जिससे क्या होगा टारगेट लॉक्ड हो जाएगा और ये वाला जो टीरेक्स है उसको जाकर मार देगा गाइस, किल कर देगा। अगर इसको भी बंद करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको आरजीएस टूल के अंदर जाना है और यहाँ पर अटैक लिखना है और ऑफ लिख देना है। अभी यहाँ से आप किसी भी एनपीसी पर बुलेट वगैरह मारोगे ना तो वो मतलब ये वाला डायनासोर उसको जाके मारेगा नहीं।
इसके अलावा गाइस यहाँ पर एक और डायनासोर है जो कि फाइव टू से आता है, ठीक है, जिसका नाम है स्पाइनोसोरस। अब यहाँ पर देख सकते हो ये वाला डायनासोर भी बहुत खतरनाक है, जो कि इसका भी एक सीक्रेट चीट कोड है, वही वाला। आरजीएस टूल के अंदर आपको अटैक लिखना है, मतलब कि वही काम करता है ये भी। अटैक लिखने के बाद में यहाँ से ओके करो और जैसे कि दो डायनासोर आगे घूम रहे हैं, अगर चाहते हो उनको मरवाना तो यहाँ पर क्या करो, उन पे एक दो फायर कर दो, जैसे कि इस पर मैंने एक दो बुलेट फायर और साथ में ये वाला जो डायनासोर है इस पर भी फायर कर दी। अब देखना ये जो डायनासोर है ना दोनों को जाकर मार देगा और ये बड़े वाले को भी मार देगा। तो ऐसे अटैक मोड लिखकर आप यहाँ पर आरजीएस टूल का ये वाला फीचर यूज करके मार सकते हो। इसके अलावा एक और डायनासोर है जो कि फाइव थ्री से आता है, बट इसका फीचर नहीं है, ये ऐसे घूमता रहता है, ये सीधा डायनासोर है गाइस, हम्बल डायनासोर है। तो चलो अब मैं आपको आरजीएस टूल का दूसरा फीचर बताता हूँ जो कि डायनासोरों से हटके होने वाला है। तो गाइस ये वाले आरजीएस टूल के फीचर के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। तो आपको आरजीएस टूल के अंदर आपको जाकर लिखना है G A T J A T jet, मतलब जेट जैसे लिखोगे आसमान के अंदर आप देखोगे तो बहुत सारे जेट आकर उड़ने लगेंगे। यहाँ पर देख सकते हो कितने सारे जेट आकर उड़, उड़ रहे हैं। और इन जेट को चाहे तो गाइस आप डिस्ट्रॉय भी कर सकते हो एक एम से फायरिंग करके। यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि उड़ रहा है, मैं इस पर फायरिंग करता हूँ और ये आकर नीचे डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा, देख सकते हो। तो ये था गाइस आरजीएस टूल का दूसरा फीचर। चलो मैं आपको और आरजीएस टूल के फीचर के बारे में बताता हूँ। आप सभी को गाइस पता होगा हमारे घर भी है जो कि ये वाला है, हमारा कैरेक्टर यहीं पर स्पॉन होता है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है हम इसको कलर भी कर सकते हैं गाइस। हाँ जी, आरजीएस टूल में जाने के बाद में यहाँ पर आपको लिखना है हाउस, उसके बाद में लिखना है कलर और उसके बाद में कोई भी जैसे कि रेड, ठीक है, रेड लिखा और देख सकते हो गाइस यहाँ पर हमारे हाउस का कलर में रेड हो चुका है। पहले व्हाइट व्हाइट इतना मस्त नहीं लग रहा था, लेकिन रेड कलर होने के बाद में कितना प्यारा लग रहा है। लेकिन गाइज यहाँ पर आप खाली इसको रेड नहीं कर सकते, बहुत सारे कलर का आप यहाँ पर इस पर कर सकते हो। जैसे कि इस बार मैं करने वाला हूँ ब्लू, ठीक है, यहाँ पर लिखूंगा हाउस कलर ब्लू और ब्लू लिखने के बाद में हाउस का कलर देख सकते हो आसमानी कलर का हो चुका है, ये प्रॉपर ब्लू नहीं हुआ है, जैसे कि पानी का कलर है ना कुछ उस टाइप का हुआ है, लेकिन बहुत मस्त लग रहा है। अगर आपको ये वाला कलर भी मस्त नहीं लग रहा है गाइस तो हाउस कलर के बाद में लिख दो येलो, ठीक है, येलो जैसे लिखोगे तो हाउस का कलर येलो भी हो जाएगा। तो गाइस ये जितने भी कलर थे हाउस के, इससे हटके भी एक पैटर्न आता है जो कि आता है आर जी बी। हाँ गाइस अपने हाउस को आर जी बी कलर में भी कन्वर्ट कर सकते हो, जैसे कि हाउस कलर लिखा उसके बाद में आर जी बी लिख दो और यहाँ पर अपना हाउस का कलर आर जी बी हो चुका है और आर जी बी में देखो गाइस कितना ज्यादा मस्त लग रहा है। तो ये तो हो गया गाइस। चलो मैं आपको और आरजीएस टूल का नया फीचर बताता हूँ जो कि बहुत खतरनाक है। तो गाइस आप सभी को पता होगा हमारे घर के अंदर ये वाला एक फैन होता है, ठीक है, जो कि बंद पड़ा रहता है। लेकिन गाइस क्या आप सभी को पता है आप इसे आरजीएस टूल की मदद से ऑन कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैंने आरजीएस टूल के अंदर लिखा फैन ऑन, ठीक है, यहाँ पर जैसे ही लिखा उसके बाद में ये फैन अब यहाँ पर टिक करूंगा चालू हो चुका है, ठीक है। आरजीएस टूल से गाइस इस वाले फैन को भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ तो ये चल रहा है, लेकिन इसको अगर आपको ऑफ करना है तो दोबारा से आपको आरजीएस टूल में जाओ, वहाँ पर लिखो फैन और ऑफ, ठीक है, जैसे लिखोगे ये फैन रुक जाएगा आपका। तो ये तगड़ा सा फीचर था आरजीएस टूल का। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं।
तो गाइस आप जब भी गेम खेलते होगे तो यहाँ पर रैम वाले एरिया में तो जरूर आए होगे। तो यहाँ पर आपको एक रोल हवा में टंगा हुआ दिख जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला जो एक रोल है, ठीक है, ये वाला रोल किसी भी बिना सहारे के हवा में टंगा हुआ है, ठीक है। आप इसको RGS टूल की मदद से ऑन ऑफ कर सकते हो, मतलब कि ऑन होने के बाद में ये ना रोटेशन में घूमने लगता है। पता है कैसे? यहाँ पर मैं इसको करने वाला हूँ। यहाँ पर देखो RGS टूल में जाने के बाद में लिखना है आपको रोल, उसके बाद में ऑन, जैसे लिखोगे और ये देख सकते हो गाइस ये घूमने लगा। और भाई साहब गाइस मैंने ऊपर जो हेलीकॉप्टर रखे थे वो देखो कैसे उड़ उड़ के दूर जा रहे हैं रोल ऑन होने के बाद में। अब चाहे तो गाइस इसको आप ऑफ भी कर सकते हो, मतलब कि इसको रोक भी सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं जाता हूँ RGS टूल के अंदर और वहाँ पर लिखता हूँ रोल और ऑफ, ओ ऐसा आपको लिखना है ऑफ, और ये वहीं का वहीं रुक जाएगा जैसे ही आप ऑफ करोगे, देख सकते हो। बहुत कम लोगों को पता है RGS टूल के ये वाले फीचर के बारे में। अब गाइस ये शोरूम के अंदर यहाँ पर देख सकते हो गाड़ियां नहीं है, मतलब कि शोरूम के अंदर तो गाड़ियां होनी चाहिए। तो आपको RGS टूल के अंदर लिखना है कार और बाय, ठीक है। कार बाय जैसे लिखोगे शोरूम के अंदर गाड़ियां आ जाएंगी। पर वेट, गाड़ी तो आई नहीं। अरे रुको गाइस एक मिनट रुको, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपनी बाइक से लेके थोड़ी दूर जाना है, मतलब कि शोरूम से थोड़ा सा आपको दूर जाना है।
बस
गाइस आपको इतना दूर जाना है जो शोरूम के अंदर की जहाँ पर गाड़ी खड़ी होती है ना, वहाँ का पार्ट आपको दिखे नहीं, बस उतना दूर जाना है। उसके बाद में शोरूम के अंदर आपको दोबारा से रिटर्न आना है और जैसे ही रिटर्न आओगे तो शोरूम के अंदर गाड़ियाँ मतलब कि स्पॉन हो जाएंगी, बहुत सारी सुपर कार्स वगैरह जो शोरूम के अंदर होती हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो भाई कितनी सारी गाड़ियां आ चुकी हैं। हमने कार बाई लिखा था RGS टूल के अंदर और देख सकते हो गाइस यहाँ पर गाड़ियां स्पॉन हो चुकी हैं। तो ये वाला RGS टूल का सीक्रेट फीचर भी बहुत कम लोगों को पता था।
बस।
इसके बाद में गाइस ये जो शोरूम है ना, इस पर वाइट वाइट कलर ये अच्छा नहीं लगता, आप इसको कलर भी कर सकते हो, बट पता है कैसे, आपको RGS टूल के अंदर लिखना है हाउस कलर और उसके बाद में जैसे कि रेड लिखना है। बट आप सोच रहे होगे यार हाउस का कलर पर इसका शोरूम का कैसे चेंज हो रहा है, तो गाइस ये गेम का ग्लिच है, आपको शोरूम की जगह हाउस लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं दोबारा से लिखता हूँ हाउस, उसके बाद में लिखता हूँ कलर, एंड यहाँ पर जो भी कलर करना है मुझे, जैसे कि ब्लू करना है, तो यहाँ पर देखो शोरूम का कलर चेंज हो चुका है। तो ऐसे आप शोरूम का कलर भी RGS टूल की मदद से चेंज कर सकते हो, लेकिन इसको ना गाइस आप आरजीबी नहीं कर सकते जैसे कि घर को कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस बार करने वाला हूँ इसको येलो, ठीक है, हाउस कलर येलो, और येलो हो चुका है, देख सकते हो। तो गाइस ये थी RGS टूल की कंप्लीट वीडियो। यहाँ पर RGS टूल के जितने भी यूज, जितने भी चीट कोड, जितने भी फीचर है मैंने सब आपको बता दिए। और यहाँ पर मतलब कि नॉर्मल चीट कोड जो होते हैं जैसे कि कार का, बाइक का और डायनासोर वगैरह के सबके चीट कोड अगर आपको जानने हैं तो मैंने कल उस पर डिटेल में वीडियो बनाई थी पूरी, तो जाकर उस वीडियो को देख लेना, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या तो एंड में आपको आ जाएगी, उस पर क्लिक करके देख लेना। बाकी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में मेरे भाई, लव you all.